था बरूट से इसका अच्छा कारोबार रहे हैं बिल्ली के ट्रांसपर्मर बनाता है और बड़ी बड़ी जो कम्पनियां है इंगा अधानी में वह सप्लाइग करते हूं आपि तो एक बार हमारे सेंटर पर आया और उसने जो बाते शेर की मैं आपसे शेर कर रहा हूं फिर उ अच्छे ट्रांसपर बना रहे हैं कि हम किसी को भी बता दे हो जो हमारी प्राड़क्त लेने वाला है इतना में confident है क्योंकि हमारा बिजनेस बुजूर्गा का बिजनेस है मेरे पापा ने बिजनेस शुरू किया था आज में बिजनेस चला रहा हूं दोनों चला रहे हैं उसका कुछ देर जाता हूं फिर तुरंद में वापस टोट जाता हूं तुरंद ऐसा लगता है चल घर पर चलते हैं यहां पर मेरा काम ऐसा है कि मुझे जाना ही पड़े गया मैं जाता नहीं हर रोज मुझे काम पर जाना ही जाना है कुछ देर रूके मैं घर पर आ जाता हूं कमर में बंद कर देता हूं दरवाजा बंद करके गंटों तक मैं बैट में लेटा रहता हूं यह हाल होई है मेरी तो मैंने पूछा कि क्या ऐसी कोई तो सर, मुझे आब इतना दर गबराट लगने लगा जला है कि किसी भी call आती है तो मुझे यह जहाथ कि हमारा हमाल rejection होगा तो इसका डर मेरे दित्पांग के हमेशा रहता है कि कि सब्सक्राइब हो beyond हमारा product reject हो जाए इसी ड़र हमेशा रहती है तो इसके बारे में बहुत alert रहता हूं कि हमें इस्त rede pip करना हो जो जो भी हम काम करें, जो भी चीज बना रहा है, बढ़िया क्वालिटिक ये बनाओं कि इसमें रिजेक्शन नहीं आना चाहिए, तो हमेशा इस चीज में ज्यादा सो तरह, इससे भी जादा डर लगता है, कि कोई चीज खराब ना हो जाए, कोई प्रोड़क ऐसा कोई लॉट ख जले गए या स्ट्राइक कर दिया, तो मेरा क्या होगा, दिमाग के इंदर हमेशा ही चलता रहता है, कि employees है तो है, employees नहीं है, तो क्या है, तो हमेशा मैं इस दो चीजों से ज्यादा प्रफायत हूँ, कि हमारा प्रोड़क का रिजेक्शन ना हो जाए, और employees रहेंगे कि नही तो मैं कि इस तरह की क्या चीज हुई कि आपको ऐसा लग रहा है, तो उसने बताए कि सर ऐसा भी हमारे साथ भी हुआ नहीं है, लेकिन हमारे जो competitor है, उसके साथ ऐसा हुआ है, इसके साथ बार बार ऐसा होता रहता है, कि इसके बहुत सारे lot foreign से वापस आती है, उसने export किया अब इस चीज से इतना डर लगने लगा है, कि मैं साथ अपना काम चोड़के और कोई काम में चले जाओ, लेकिन यह संभव नहीं है, यह इतना बड़ा कारोबार खेला हुआ, इतने advance में हमने order लिये हुए, कि मैं काम को बदल नहीं सकता, मैं इस business से कभी भाग भी नहीं सक तो प्राब्लम है कि यह एक बड़ी प्राब्लम क्या है, कि इस business को छोड़ भी नहीं सकते हैं, और इसमें बहुत सारी प्राब्लम फिस्ट कर रहे हैं, तो इसका हल क्या है, तो लोग आज कुछ ऐसी बाते करते हैं, कि मेरे पास तो यह quality है, मेरे पास तो यह qualification है, इतने सार experience है, तो तो मैं सफल होने ही वाला हूँ, यह गलत प्यमी में मत रहना, यह बहुत बड़ी गलत प्यमी है, आपके साथ हर चीज सही है, बहुत अच्छा चीज़ आपके पास है, बहुत अच्छा experience, बहुत अच्छी degrees qualification के बाद भी लोग सफल नहीं हो पाते हैं, और इसमें एक चीज सबसे बड़ी बाता है, डर गबराहट, समझ रहो, बहुत अच्छी quality होने के बावजूद भी व्यक्ति के अंदर डर गबराहट आ गई, सारी quality को खतम कर देगी, व्यक्ति के एक भी चीज अच्छी नहीं हो सकती है, उसका जो performance होना चाहिए हो, कभी होगा ही नही इसके अंदर डर गबराट है, तो, यह भाई साब के साथ भी वही बात हुई, उसने भी बोला कि सर, मैंने आपकी हर वीडियो देखी है, और कई समय से मैं follow भी कर रहा हूँ, इसमें मैं really भी कर रहा हूँ, लेकिन मैं जो अपनी जात से, मैं खुझ से जो चीज चाहता ट्रांस्पर्वर में हमारा इतना मास्टरी है, इतने सालों से हम काम कर रहे हैं, तो हमें तो कोई डर होना नहीं चाहिए, अब तो हमारे कॉम्पेटिटर भी नहीं है, चीजे तो पहले से बहुत अच्छी है, बैतर हो चुकी है हमारे साथ, फिर भी ये चीज क्यों होई, म काम के उपर ध्यान देते थे, मामला क्या है ध्यान से समझिये, जब वो चीज इसके साथ थी, ग्रो हो रहे थे, सफल हो रहे थे, कमपनी छोटी से बड़ी कर रहे थे, ध्यान उसका कमपनी बड़ी बनाने पर था, ग्रोथ पर था, कमपनी को कैसे आगे लाए जाए, कमपन आई सब कुछ बढ़िया है सब कुछ मेरे खाल से सही है फिर ये प्राब्लेम दिमाग में आ रहे है तो वेन क्या है बस यही एक प्राब्लम है कि आपके साथ सब कुछ सही हो रहा है सब कुछ सही हो गया है तो आपके mind में एक insecurity का खयाल आ गया कि यह सब कुछ जो सही है कहीं वो खतम न हो जाए चीजे सही हैं कहीं वो destroy ना हो जाए, कहीं हमारा rejection ना हो जाए, कहीं हमारा employee सले ना जाए, कहीं हमारे factory में आग न लग जाए, ऐसे thoughts हमेशा रहते हैं दिन में भी रात में भी मेझलब की insecurity का एक ख्याल, insecurity का ख्याल दिमाग में कुछ दिन के लिए चला यह मैंड में चला गया फिर यह गहराई से गहराई से सोतरा तो फिर इसके दिमाग में फोबिया खड़ा हो गया यह भी हो सकता है यह भी हो सकता है अब इतना भी होनहार व्यक्ति फोन की रिंग बजने से घबराता है कापने लगता है तो मतलब कि कित इसके बार हम ज़्यादा सूते हैं जादा हो गया, तो उसने तो free time में भी remainsучा, कि rejection होगा तो फोन आएगा, rejection होगा बिजखशन आएगा, दिमांद में चलाते रहे, फिर इसकी वज़े से दिमांद में चला कि कोई भी phone आया तो rejection का ही होगा, इसकी वज़े से बहुत भद तक इसने यह बिठा लिया तो इसने मुला कि सर यह चीजे को मैं भी जानता हूँ यह थियोरी मुझे भी मालूम है मैंने भी सब कुछ देखा हुआ है मैं experience भी करता हूँ मुझे हल चाहिए, मुझे इससे बाहर निकलना है चलो मैंने कहा तो हल तो हल तो है आसान है, निकल जाओगे, कोई प्राब्लेम नहीं है तो क्या करना पड़ेगा आपने एक जो चीज दिमाग के इंदर फोबिया बिठा है, 21 दिन अपने फोबिया से बाहर रखो company के बारे में, समस्या के बारे में rejection के बारे में, employees के बारे में कुछ भी सोचना नहीं है अपने आपको 21 दिन से जाले सोच से बाहर रखो हमारे साथ जो भी हो रहा है, बहुत अच्छा हो रहा है इसे भी अच्छा होगा इस तरह की सोच के साथ अपने आपको 21 दिन company से अपने आपको दूर ले जाओ company से दूर कहीं भी आप center पर आके practice करना चाहो तो कर सकते हो, अगर आपको center पर नहीं करना है अपने आपको कोई और चिस मतलब अपनी family के साथ friend circle के साथ कहीं और नूर आप ले जाओ आप 21 दिन रहे सकते हैं, आप एक हफ्ता जाओ पहले इसने पहला साल यह किया इससार पहले तो 21 दिन सोचना ही मेरे लिए इतना मुझिन है मैं तो एक गंटा भी है साने कि मैं इससे दूर है सकूँ लेकिन फिर भी दिमाग के लिए मुझे लगता है कि करना पड़ेगा तो मैं पहले एक हफ्ते के लिए कुशिश कर सकता हूँ कि एक हफ्ता अपने आपको company से दूर रख सकता हूँ चलो अहीं से सुरुआत करो किया होगा नहीं पता नहीं उसने फिर मेरे साथ भी contact नहीं किया है लेकिन शुरुआत उसकी होगी तो यह problem solve हो जाएगी इस तरह से व्यक्ति अपने आपको problem से lifetime के लिए solve कर सकता है एक नम confidence जी सकता है तो सबसे बड़ा काम क्या कर रहा है कि जो भी समस्या आपको महसूस हो रही है जिस वज़े से महसूस हो रही है इस चीज से अपने आपको दूर ले जाने problem क्या होती कि व्यक्ति physically दूर गया mobile laptop साथ में लेके गया तो मतलब कि वो दूर गया ही नहीं है सारी चीज़े इसके साथ जुड़ी हुई है तो मैंने उसको ऐसा बता कि देखो आप अपने आपको अलग करो लेकिन ऐसे अलग करो कि कमपनी की कोई भी चीज कुईसी भी तरह की effect आपको नहीं करनी चाहिए कमपनी का कोई भी काम हुआ है कमपनी की कोई message आपको मिलनी नहीं चाहिए हाँ यह तो कर सकता हूँ यह सा मुझे कोई डर नहीं है कि मेरे फादर भी बहुत अच्छा है स्टेबल है वो भी कमपनी समाल रहे हैं और वो भी मुझे support कर रहे हैं बहुत अच्छा हमारा staff है तो इससे मुझे कोई दिक्कत नहीं है मैं ऐसा कर सकता हूँ तो मैं कहा पहले यही करो अपने आपको अपने हर काम से थोड़े दिन के लिए दूर ले जाओ कोई भी चीज़ के बारे में आपको सोचना नहीं है कि अच्छा हो रहा है या बुरा हो रहा है आपको पहले एक्सेप करना है कि जैसे अच्छा ही होगा अगर थोड़ा बहुत आपकी गहर मोजुद्गी में बुरा हुआ भी है तो आप बापस जाके उसको ठीक कर लेंगे यह आपको confident है हाँ यह तो है तो बस यह चीज़ करो तो अगर आपके साथ भी ऐसी कोई चीज होती है कि आपको कोई परिशानी कोई भी एक ऐसी चीज आपको बहुत परिशान कर रही है तो इस चीज़ से अपने आपको थोड़ा दूर ले जाओ दूर ले जाके अपने आपको फ्री करो देखो कि आपके माइड से वो चीज़े दीरे दीर डर अपराट निकल जाएगी और कुछ समय ऐसा आएगा कुछ दिनों के बाद समय ऐसा आएगा कि आपके दिमाद में कोई डर अपरहटी नहीं है लेकिन प्राब्लेम कब है कि जब आपने समस्यक्तों साथ कनेक्ट रखा है समझ रहो आप अपने प्राब्लेम से आप दूर होते ही नहीं हो तो समाधान समधव ही नहीं है आप चाहो लाख कोशिश कर लो दिमाद से वो प्राब्लेम मिकलने वाली नहीं है आपका problem solve होने वाला नहीं है इस तरह से अपने आपको problem से थोड़ा दूर करने की शरुवत होती है आप कोई भी काम करें आप employees है या आप businessmen है जो भी है दिमाग को आप ये हमेशा बताइए कि मेरा काम the best है मेरा performance extraordinary है मैं लाजवाब हूँ मेरा हर काम बहुत शांदार रहता है ये चीज दिमाग को आप देते रहे है आपका कभी भी rejection नहीं होगा company में भी नहीं आपके product का भी नहीं होगा अगर ये चीज के साथ आप काम करते रहे तो लेकिन जिस दिन आपने आपने आपको गिराना शुरू किया अपने आपको कमजोर मानना शुरू किया अपने आपको आपने खामियों की और अपने खामियों को देखना शुरू किया वहीं से आपका पतन शुरू होगा और ये कहां जाके रुकेगा कोई आता पता नहीं है तो पहले आप अपने आपको इस तरह से handle कीजिए कैसे सोलोगी अपने आप पर काम कीजिए मैं इसा व्यक्ति हूं और आपके साथ साही हो सारी समस्टाव की जड़ डर और गबराट है कि कोई भी व्यक्ति की सक्सिस के बीच में सबसे बड़ा रोड़ा होता है डर और गबराट और आपने इससे जीत लिया आपने डर समसलही कर पाते हैं और अपने इच्छित सफल्टा हाशिल नहीं कर पाते हैं लुजए एक है कि प्रांव के अंदर को हमाई अंधर न ककुई अ हो घखढी होती हैं जैसे कोई चीज आपको uncomfortable लग रही है तूरंत alert होके आप अपने अंदर confident पैदा करने का काम करेंगे आपका एक ही duty है दिमाग के अंदर से confident बढ़ाने का कोई भी practice आप कर लो दिमाग को डर गबराट से आगे बढ़ने के लिए नहीं जाने लेना है यह चीज आपको करने पड़े लिए दूसरी important जिस क्या है कि आपको एक बहुत ही important काम यह करना है कि आपके साथ कुछ भी होता है कोई भी चीज के बारे में आपको डर गबराट है इससे आने वाले परिणाम के बारे में सोच कर आपको रुपना नहीं है त्यान से इस बात को समझे लोग fail क्यों हो रहे हैं कोई भी काम करने के बारे में सोचते हैं और इससे आने वाले negative परिणाम के बारे में भी पहले से सोच लेते हैं यह सोचना चाहिए लेकिन सोचने के बाद परिणा गलत आता हुआ दिख रहा है तो अपने आपको रोक लिया कि या तो रिजर्ट नहीं है या तो हम फेल हो रहे हैं तो अपने आपको रोक लिया तो उसको कभी सफलता मिलने वाले ही नहीं है तो सफलता के लिए सबसे important जिस क्या है कि आपको पता है कि उसमें failure के chances है असफलता के chances बहुत ज़्यादा है फिर भी आप इसके लिए काम कर रहे हैं action लेते हैं तो वहाँ पे सफलता निश्चित है आज नहीं तो कल सफलता तो उसमें मिलने ही वाली है अगर आपने डर होते हुई भी काम किया तो क्योंकि आप रुख गए तो तो आगे का कोई chance नहीं है कुछी भी चीज सहाथ में आने वाली नहीं है लेकिन डर के बाद भी आपने काम किया तो उसमें सायद आप असफल हो भी सकते हैं लेकिन इसमें सफल भी हो सकते हैं और अगर आप सफल हो गए तो यह सफलता इतनी बड़ी सफलता होगी कि दुनिया देखेगी, यह सब होता है, लेकिन इसमें बहुत कम लोग इसा कर पाएंगे, जादा तर नहीं, बड़े-बड़े जो इंडेस्ट्रिलिस हैं वो इस तरह सी सुचते हैं सफल हो गए बहुत सारा कुछ खतम हो जायेगा, बहुत सारा लॉस हो जायेगा अगर सफल हो गए तो बहुत बड़ा काम हो जायेगा हम अभी दुसरे संटर की तयारी कर रहे हैं बहुत सारे प्रावल्म साथ है यह सफल होगा कहां कैसे कोशी जगा किस जगा पर सफल होगा कौन सा लेंड सही है क्या चीज सही गलत अभी से इतना दिमाग चलता नहीं है बस करना है जो भी होगा वहीं जाके पता चलेगा कि कि आज तक किसी को पहले से पता चला ही नहीं है काम करने के बाद ही पता चलता है तो आप काम करोगी तो पता चलेगा ना कि कुछ गलत भी था है काम करने से पहले आप इस सोचे गलत हो चान्ट हो गया इसके लिए आप काम काम रूख लेते होhen't I am तो लोग इस वज़े से रूके हुए हैं कि हम सब कुछ सही कर लेंगे थोड़ा सा रिस्क लेने की कोशिश करो रिस्क के बिना तो कुछ होने वाला नहीं है हाँ इसमें असफलता की चांशिस है ये चीज पहले से मान कर ही चलना है कुछ प्रतिशत असफलता है ही मिलने ही वाली है हमारा असफलता का सामना होने ही वाला है और इसकी साथ आप चल रहे हैं काम कर रहे हैं सफलता बहुत जल्दी हाथ लगेगी बहुत जल्दी प्रेंड्स के वीडियो आपको अच्छा लगता है तो इस वीडियो को like कीजिए अपने दोस्तों के साथ और अपने हर group में इस वीडियो को ज़ाधा से ज़ाधा share कीजिए ताकि हर व्यक्ति हमेशा के लिए positive रहे, स्वस्त रहे, खुश रहे और confident रहे इस वीडियो के बारे में आपकी राय हमें कॉमेंट में बताईए और आप हमसे कैसी वीडियो चाहते हैं यह भी हमें कॉमेंट में बताईए ताकि हम आने वाले समय में आपको इस पर वीडियो दे सके अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को हीट कीजिए ताकि आने वाले हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलती रहे